परिचय। बानी रिया के घर जा रही है। वह रिया की बताई गई दिशा का पालन करती है। सबसे पहले वो लाल बत्ती से बाईं तरफ़ मुड़ती है। दूसरी लाल बत्ती से वो दोबारा से बाईं तरफ़ मुड़ती है और फिर वो रिया के घर पहुँच जाती है। बानी दिशाओं के महत्व को समझ जाती है। बच्चों, इस अध्याय में आप दिशाओं और समय के विषय में जानेंगे। आओ सीखें। चार मुख्य दिशाओं को पहचानना। दिशा और समय में संबंध बताना। मानचित्र के महत्व को पहचानना। मुख्य दिशाएँ। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि चार मुख्य दिशाएँ होती हैं? ये उत्तर, पूर्व, दक्षिण और पश्चिम हैं। दिशाओं को एन, ई, एस और डब्ल्यू इन चार अक्षरों द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। यह जीविका है। वह सूरज की तरफ़ पीठ करके खड़ी है। आप जानते ही हैं कि सूरज पूर्व दिशा से निकलता है, इसलिए जीविका के पीछे पूर्व दिशा है। इसका अर्थ यह है कि पश्चिम उसके सामने है, उत्तर उसके दाईं तरफ़ है और दक्षिण उसके बाईं तरफ़ है। आओ खेलें। दर्शाए गए राज्य की स्थिति को पहचानने के लिए सही दिशा पर क्लिक करें। समय। सूरज हमेशा पूर्व से निकलता है और पश्चिम में छिपता है। सुबह के समय सूरज पूर्व दिशा में होता है। शाम तक वह पश्चिम में पहुँच जाता है। इसका अर्थ यह है कि समय के साथ-साथ सूरज की दिशा भी बदल जाती है। इसका अर्थ यह भी है कि सूरज की स्थितियों में परिवर्तन के साथ-साथ समय में भी बदलाव होता है। मानचित्र। इस कागज़ को देखें। इस पर ऊपर से नीचे तक अनेक रेखाएँ खिंची हुई हैं। ये एक मानचित्र है। ये किसी व्यक्ति को स्थान ढूँढने में सहायता करता है।
हमने क्या चर्चा की? उत्तर, पूर्व, दक्षिण और पश्चिम, ये चार मुख्य दिशाएँ होती हैं। पूर्व दिशा पश्चिम के और उत्तर दिशा दक्षिण के विपरीत होती है। सूरज की स्थितियों में परिवर्तन के साथ-साथ समय में भी बदलाव होता है। मानचित्र किसी व्यक्ति को स्थान ढूँढने में उसकी सहायता करता।